अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आप उसे देख सकें हेलो प्रेंज आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बेल बोटम पेंट की स्टिचिंग इसकी कटिंग मैंने आपको अपनी प्रिविएस वीडियो में बता रही है बेल बोटम पेंट में सबसे पहले हम इसकी इस क्रॉच लेंथ में जिप लगाएंगे ये भी मैंने आपको पहले ही बता रखा है जिसका लिंक आपको नीचे लिखे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो पहले मैं जिप लगाने के बाद आपको next प्रोसीड करते हैं जिप insert करने के बाद अब हम इसमें plates डालेंगे जो होंगे हम यहां से यह कन्य छोड़ने के बाद half inch slide के नाम का छोड़ेंगे margin इसी प्रकार इधर से भी margin छोड़ते वे यहां से इसके center तक जिप के center तक हम इसको measure करेंगे और अपनी कमर का 1 by 4 रखते वे बाकी के fabric को हम plate में insert करेंगे हमारी इस pen की कमर है 32 inch तो यह हमारा यहां से 9 inch आया है हमारा 1 inch extra है तो हम इस zip से लगभग 3 या 2.5 inch ऐसे रख करके इसकी आगे 1 inch का plate insert करेंगे और यह plate हम opposite side में insert करेंगे और इसकी length होगी 5 inch तो मैं इसको opposite side flip करके plates की निशान लगा करके next proceed करते हूं अब हम इन प्लेट को इस परकार मैच करके यहां से हां इसकी स्टिचिंग कर देंगे प्लेट इंसर्ट करने के बाद अब हम इस white fabric से pockets बनाएंगे pockets की हमारी width है five and a half inch तो मैं इस fabric को four layers में रख करके five and a half inch plus half inch यानि की six inch इसको fold कर लेती हूं और pocket की length है हमारी 11 inch तो मैं 11 and a half inch पे एक निशान लगा करके यह fabric कट कर लेती हूं उसके बाद हम इस fabric को लगबख seven inch के बाद pocket की shape देंगे इस परकार से और इसकी cutting करतेंगे उसके बाद हमारे इस bell bottom में इस परकार एक slant cut है तो हम इसकी two layers में यहां से यहां एक slant cut भी देंगे यह slant cut हमारा one and a half inch side से है और इधर से यह लगबख five inch के करीब है इसको हम two layers में ही देंगे क्योंकि back वाली जो हमारी pocket है वो बिल्कुल straight belt के साथ जुड़ेंगे यह हमारी pocket का center है अब हम इसको ऐसे open करते हैं और यहां से यहां लगबख four to five inch विर्थ में और इसके center तक इस fabric को इसके उपर paste करेंगे slant line से opposite side patch लगाने के बाद अब हम इस pocket को इस वरकार match करेंगे यानि कि पैच इस तरह अंदर आ जाना चाहिए और इस slant line को यहां से यहां तक सी लेंगे stitching करने के बाद अब हम इसको इस परकार fold करेंगे और यहां पर एक press stitching भी लगाएंगे यह हमारी pocket त्यार होगी है अब यह हमारी pocket यहां से open है तो अब हम इसको इस परकार ऐसे wrong side में ऐसे fold करेंगे और यहां से ऐसे pocket के stitching करेंगे अब हम पॉकेट में टॉप से वन एंड हाफ इंच का मार्क लगाएंगे और यह हमारी स्टिचिंग लाइन है इसको इसके उपर attach करके यहां से ऐसे इस pocket को नीचे फिक्स करतेंगे और ऐसा हम दोनों side करेंगे इसके बाद हम इसको back side में इस परकार flip करेंगे और इस pocket को इस परकार अपर side लगा करके यहां पर भी हल्की से इक स्टिच लगाएंगे ताकि यहां से यहां यह हमारी बेल्ट स्ट्रेट लाइन में आ जाएंगे फ्रेंट की पॉकेट्स कंप्रीट करने के बाद अब हम बैक पीस पर आते हैं यहां पर हमने कटिंग में वन एंडे हाफ इंच एक्स्ट्रा लिया था तो हम यहां से वन एंडे हाफ इंच का निशान लगाएंगे क्रॉच एरिये की साइड और ऐसी इसको रांडिंग शेप देते वे यहां तर हाफ इंच आ जाएंगे और इस प्रकार इसकी स्टिचिंग करेंगे यह कपड़ा होता है अगर बाइचांस फ्यूचर में हमें अपनी पैंट को विर्थवाइस एक्स्टेंड करना हो तो यहां से उधेर करके एक्स्टेंड करते हैं क्रोच लेंद के स्टिचिंग करने के बाद सिलाई का मर्जन रखेंगे साइड से और अब हम इसका साइड से से सेंटर तक मेजर करेंगे यह लगभग 10 इंच आया है हमें यह 8 इंच चाहिए क्योंकि हमारी कमर की विर्थ 32 है उसका 1 x 4 होगा 8 इंच तो बाकी के फैबरिक को हम यहां पर भी प्लेट डाल करके इंसर्ट करेंगे उसके लिए हम यहां से लगभग 3 इंडे 1.5 इंच का एक निशान लगाएंगे और यह एक्स्ट्रा हमारा 2 इंच है तो हम यहां से 2 इंच का एक मार्क और लगाएंगे और इसकी लेंध सेंटर से 5 इंच लेकर की इसको इस प्रकार जो है प्लेट इंसर्ट करेंगे बैक साइड में यह प्लेट डालने के बाद अब हम फ्रन्ट और बैक को राइट टो राइट मैच करकी साइड की स्टिचिंग करेंगे और यह स्टिचिंग हम बॉट्यम तक करेंगे साइड के स्टिचिंग करने के बाद अब हम लूप स्टियार करेंगे जो मैंने आपको पहले भी बता रखेंगे उसके बाद हम बैक साइड का यह क्रोच लैंथ थोड़ा सा अंडू करेंगे और क्योंकि यह बैल्ट हम दो हिस्सों में कटिंग करते हैं एक साइड से यहां तक पूरा इस कपड़े तक हम इसको मेजर करेंगे और एक पार्ट काटेंगे बेल्ट रोल का और दूसरी साइड से भी मेजर करके दूसरा पार्ट कटेंगे इस परकार से बिल्कुल इसके कॉर्णर से स्टार्ट करेंगे और ऐसी यह लगबग 21 एंडे हाफ इंच एक साइड से आया है और दूसरी साइड से मेजर करेंगे इस परकार से यह 18 एंडे फाफ इंच एक साइड से आया है तो जिस साइड से हमने इसको हुक्स लगाने हैं उस साइड हम 3 इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे यानि कि इस साइड जिस साइड 18 एंडे हाफ इंच आया उस साइड से हम 3 एंच और प्लस करेंगे तो यह भी 21 एंडे हाफ इंच हो जाएगा अब हम इस बैल्ट रोल से दो पीसिस काटेंगे 21 एंडे हाफ इंच के बैल्ट पीस को पेस्ट करने के बाद अब हम इस पीस को इस परकार फोल्ड करेंगे और पहले यहां से यहां तक ही स्टिच करेंगे उसके बाद हम इस को इस एरो शेप में कट करेंगे यह आप्शन है आप इसको सीधा भी बना सकते हो और इसको इस परकार रैड सेड में लेके आएंगे अब हम इस बेल्ट को यह फोल्डड पार से बेल बोटम का रॉम और इस बेल्ट के राइट को इस परकार स्टिच करेंगे और यह ऐसे स्टिच करते हुए बैक क्रोच लेंद तक जाएंगे अब हम अपने मार्क्स के उपर यह लूप इस परकार इंसर्ट करेंगे जैसे हम स्कर्ट में लगाते हैं दूसरी साइड की बैल्ट को हम बैक क्रोच एरिय से स्टार्ट करते हैं और फ्रंट साइड में एक्स्ट्रा छोड़ते हैं इस परकार से इस परकार से हम फ्रंट साइड में लगभग थ्री टू-3.5 इंच एक्स्ट्रा यह बैल्ट लेके आते हैं उसके बाद हम इस पैंट फैब्रिक को बीच में रखेंगे और इस परकार इसको फोल्ड करके राइट साइड में ऐसे स्टिच करेंगे जैसे हम नॉर्मल बैट्स में करते हैं उसके बाद इन लूप्स को फोल्ड करना बताऊंगे अब हम अपर साइड में एक स्टिचिंग देंगे और इसको यानि की लूप्स को ऐसी फोल्ड करके स्टिच करेंगे लूप जोइन करने के बाद अब हम बैक साइड जाएंगे जो हमने ये स्टिच अंडू के थी इसको वापिस हम यहाँ से बेल्ट तक स्टिच करेंगे और उसके बाद इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे ये स्टिचिंग करने के बाद अब हम इसमें हुक्स और लुप्स लगाएंगे और रॉंग साइड में ले जांके वन फूट होल से क्रोच ल routines लेते वे दूसरे फूट होल को तक स्टिच करेंगे और टॉप से अपनी required length लेकर के bottom width को fold कर देंगे ये सब complete करने के बाद मैं इसके एक पिक upload कर दूँगी अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें अगर आप इस चैनल पे नए है तो सबस्क्राइब करें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक नए कटिंग या एक नए स्टिचिंग असान तरीके से समझाऊंगी धन्यवाद झाल आपको नए है तो सम्झाऊंगी धन्यवाद